आप सभी को छठ पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। हर साल कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को छठ का महापर्व मनाया जाता है। छठ पूजा में व्रतधारी को 36 घंटों तक निर्जला व्रत रखना होता है। ये व्रत संतान प्राप्ति, संतान की लंबी उम्र और परिवार की सुख समृद्धि के लिए होता है। ये व्रत जितना कठिन है उतने ही कठिन इसके नियम भी हैं। मान्यता है कि विधि विधान से और नियमों का पालन करते हुए इस व्रत को करने से छठी मैया सारी मनोकामनाएं पूर्ण करती हैं। इस पूजा में छठी माता के साथ साथ सूर्य देवता की पूजा की जाती है और सूर्य देवता को अर्घ दिया जाता है। इस व्रत को महिलाएं और पुरुष दोनों ही रख सकते हैं। कार्तिक मास की चतुर्थी तिथि से छठ के महापर्व की शुरुआत हो जाती है। चतुर्थी तिथि को पहला दिन होता है जिसे नहाए खाए, दूसरे दिन को खरना कहते हैं। खरना के साथ ही इस दिन को लोहंडा के नाम से भी जाना जाता है। तीसरे दिन डूबते हुए सूर्य देवता को अर्घ देकर और चौथे दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ देकर छठ का पर्व समाप्त हो जाता है। साल 2022 में 28 अक्टूबर 2022 से छठ पूजा की शुरुआत हो जाएगी। पहले दिन नहाए खाए का होगा। इस व्रत में साफ सफाई का विशेष ध्यान रखा जाता है, इसलिए नहाए खाए के दिन महिलाएं स्नान करने के बाद घर की साफ सफाई करती हैं। नहाए खाए के दिन हर घर में चने की दाल, लौकी की सब्जी और भात प्रसाद के रूप में बनता है और इस दिन भोजन में साधारण नमक की जगह सेंधा नमक का ही उपयोग किया जाता है। छठ पर्व के दूसरे दिन को खरना कहते हैं और इस बार 29 अक्टूबर को खरना का पर्व रहेगा, जिस दिन व्रती महिलाएं गुड़ की खीर का प्रसाद बनाती हैं और उसे रात में ग्रहण करती हैं, जिसके बाद इसे प्रसाद के रूप में बांटा जाता है। इसके बाद से 36 घंटे का निर्जला व्रत शुरू हो जाता है। छठ पूजा के तीसरे दिन सूर्यास्त के समय डूबते हुए सूर्य देवता को अर्घ दिया जाता है। 30 अक्टूबर को छठ पूजा का तीसरा दिन रहेगा। व्रती महिला और पुरुष नदी, तालाब या फिर घर में ही पानी में खड़े होकर सूर्य देवता को अर्घ देते हैं। 31 अक्टूबर को सुबह के समय सूर्य देवता को अर्घ देकर व्रत का समापन हो जाएगा। ये दिन चौथा दिन होता है। चौथे दिन व्रती को पानी में खड़े होकर उगते हुए सूर्य देवता को अर्घ देना होता है, जिसके बाद छठ पूजा का समापन हो जाता है और फिर जो भी व्रती महिला या पुरुष हैं वो व्रत का पारण कर लेते हैं। छठ पूजा में सबसे ज़्यादा विशेष महत्व होता है पूजा के सूप का। इस सूप में कौन-कौन सी सामग्री होती है, किस प्रकार से सूर्य देवता को अर्घ दिया जाता है, ये सारी बातें आज के इस वीडियो में जानेंगे। पहले जान लीजिए तिथि और शुभ मुहूर्त के बारे में। तो छठ पूजा का पहला दिन नहाए खाए का 28 अक्टूबर शुक्रवार के दिन रहेगा और इस दिन सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर तीस मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम पाँच बजकर उनतालीस मिनट। इस दिन रहने वाले शुभ मुहूर्त हैं शोभन योग सुबह से लेकर देर रात एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा सुबह छह बजकर तीस मिनट से सुबह दस बजकर बयालीस मिनट तक। रवि योग रहेगा सुबह दस बजकर बयालीस मिनट से लेकर अगली सुबह छह बजकर इकतीस मिनट तक।
दूसरा दिन रहेगा खरना का 29 अक्टूबर शनिवार को। इस दिन सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर इकतीस मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम पाँच बजकर अड़तीस मिनट पर। रवि योग रहेगा सुबह छह बजकर इकतीस मिनट से नौ बजकर छह मिनट तक। सुकर्मा योग रहेगा रात दस बजकर तेईस मिनट से लेकर अगली सुबह तक। छठ पूजा के तीसरे दिन यानी कि तीस अक्टूबर रविवार को डूबते हुए सूर्य देवता को अर्घ दिया जाता है। तो इस दिन सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर इकतीस मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम पाँच बजकर अड़तीस मिनट पर। पूजा का अंतिम दिन रहेगा इकतीस अक्टूबर सोमवार को और इस दिन उगते हुए सूर्य नारायण को अर्घ देकर व्रत का पारण कर लिया जाता है। तो सूर्योदय का समय इस दिन रहेगा सुबह छह बजकर बत्तीस मिनट पर और इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा सुबह पाँच बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर छह बजकर बत्तीस मिनट तक। सर्वार्थ सिद्धि योग में की गई पूजा जरूर फलित होती है। जिसकी जैसी भी कामना हो वो यदि सूर्य देवता को अर्घ देकर अपनी कामना की पूर्ति के लिए सूर्य देवता से और छठी मैया से यदि प्रार्थना करता है तो उनकी सारी मनोकामनाएं सूर्यदेव और छठी मैया पूरी कर देते हैं। छठ पूजा का मुख्य दिन होता है षष्ठी तिथि। तो इस दिन सूर्य देवता को शाम के समय अर्घ दिया जाता है। डूबते हुए सूर्य देवता की पूजा की जाती है और छठी मैया की भी पूजा की जाती है। इस दिन शाम के समय परिवार का पुरुष सदस्य डाल को घाट पर लेकर जाता है। वहां व्रती स्नान के बाद डूबते हुए सूर्य देवता को अर्घ देते हैं और पूजा करते हैं। दूध और गंगा जल से सूर्य देव को अर्घ दिया जाता है। घाट पर पहले से ही बनी हुई छठ माता की पूजा की जाती है। इसके बाद अगले दिन सुबह फिर से घाट पर आकर स्नान किया जाता है और उगते सूर्य देवता को अर्घ देकर फिर प्रसाद बांटा जाता है। इस दिन व्रती को चाहिए कि नींबू पानी से या फिर शरबत से अपना व्रत खोलें, क्योंकि 36 घंटे का निर्जला उपवास रखने से शरीर में पानी की कमी हो जाती है। ऐसे में पहले आप भरपूर मात्रा में पानी, जूस वगैरह लें, उसके बाद ही आपको जो भी भोजन है वो करना चाहिए। छठ पूजा में बांस की टोकरी का प्रयोग किया जाता है, जिसे सूप भी कहते हैं। इसमें नारियल जो पानी वाला होता है, गन्ना, पत्तों सहित अक्षत, सिंदूर, धूप, दीप, थाली, लोटा, नए वस्त्र, अदरक का हरा पौधा, पत्ते के साथ हल्दी, चना, मौसमी फल, अनानास, कलश जो कि मिट्टी का या फिर किसी धातु का होना चाहिए, कुमकुम, पान, सुपारी आदि वस्तुएं आपको रखनी होती है। इस दिन पूजा में जितना हो सके मौसमी फलों का प्रयोग किया जाता है। पानी वाले फलों में सिंघाड़ा, मूली और हरी जो सब्जियां हैं या हरे फलों का प्रयोग विशेष रूप से किया जाता है। पूजा में कुछ ना कुछ हरे फल जरूर होने चाहिए, जैसे कि नींबू या फिर आंवला भी आप इस दिन रख सकते हैं।
कुछ ज़रूरी बातों का पालन व्रती को और परिवारजनों को इन दिनों रखना होता है, जैसे कि छठ पूजा में साफ सफाई का पूरा ध्यान रखा जाता है। प्रसाद तैयार करने से लेकर डाल तैयार करने तक ध्यान रखना होता है कि आपसे पहली बात तो कोई चीज़, कोई भी सामग्री भूल से छूट ना जाए। आप जिस भी चीज़ का इस्तेमाल करें वो बिल्कुल कोरी हो, तो इसके लिए आज के दिन नया मिट्टी का चूल्हा भी बनाया जाता है। छठी मैया का प्रसाद जब तैयार किया जाता है तो या तो नए चूल्हे पर या फिर नया मिट्टी का चूल्हा आप बनाकर उस पर भी आप जो प्रसाद है वो बना सकते हैं। छोटे बच्चों को पूजा का कोई भी सामान छूने नहीं देना चाहिए और ना ही जूठा करना चाहिए। जब तक छठ पूजा पूरी ना हो जाए तब तक पूजन सामग्री से संबंधित प्रसाद वाली कोई भी सामग्री घर के किसी भी अन्य सदस्य को या बच्चों को भी ना दे। ऐसा करने से प्रसाद जूठा हो जाता है। छठ पूजा के समय व्रती या परिवार के सदस्यों के साथ कोई भी कभी भी अभद्र भाषा का प्रयोग ना करे। परिवार में कलह क्लेश नहीं होना चाहिए। ऐसा करने से भी व्रत या पूजा खंडित हो जाती है। व्रत रखने वाली महिलाएं इन दिनों पलंग पर या चारपाई पर नहीं सोती हैं, जमीन पर ही बिस्तर बिछाकर सोते हैं। बिस्तर साफ सुथरा और धुला हुआ होता है। छठ पूजा के दौरान व्रती समेत पूरे परिवार को शुद्ध सात्विक भोजन ग्रहण करना चाहिए। जिस दिन व्रत रखना होता है उस दिन आपको व्रत के नियमों का पालन करना होता है। पूजा की किसी भी चीज़ को छूने से पहले हाथ अवश्य साफ कर लेना चाहिए। ध्यान रहे कि सूर्य देवता को आप जिस बर्तन से अर्घ दे रही हो वो चांदी का, स्टेनलेस स्टील का, लोहे का, प्लास्टिक का नहीं होना चाहिए। प्रसाद बनाते समय आपको कुछ भी मुंह में नहीं रखना है। छठी माई का प्रसाद बनाते समय साफ सफाई का और पवित्रता का बहुत ध्यान रखा जाता है, इसलिए प्रसाद बनाते समय मुंह में कोई भी वस्तु ना डालें आप। और याद रखें कि कोई भी इस तरह का काम करने से छठी मैया क्रोधित हो जाती हैं। अगर आप सही तरह से नियमों का पालन नहीं करते हैं तो आपको व्रत का पूर्ण फल भी प्राप्त नहीं हो पाता है। मान्यता है कि छठी मैया बहुत उदार होती हैं और अपने भक्तों पर बहुत जल्दी प्रसन्न भी हो जाती हैं, लेकिन पूजा के समय यदि कोई भी गलती हो तो उससे वो नाराज़ भी जल्दी हो जाती हैं। इसलिए छठ पर्व में तैयारियां करते समय आपको कुछ और बातों का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। छठ पूजा में सबसे ज़रूरी बात होती है पवित्रता, और ऐसे में आप साफ सफाई का और ब्रह्मचर्य का पालन भी करें। और इस दौरान आपको ध्यान रखना है कि जो छठी माता को आप श्रृंगार की सामग्री अर्पित करती हैं वो खंडित नहीं होनी चाहिए। अगर पेड़ पर लगे हुए फल फूल को भी पशु पक्षी ने जूठा कर लिया है तो उन्हें भी माता को अर्पित नहीं किया जाता है। इस दिन ताज़े फल फूल ही जो कि साफ सुथरे होने चाहिए, धुले हुए होने चाहिए, उन्हें ही छठी माई को अर्पित किया जाता है। छठी पूजा के प्रसाद को कोई और नहीं बना सकता, केवल जिसने भी परिवार में व्रत रखा है वही व्रती महिला या पुरुष ही छठी माई के प्रसाद को तैयार करते हैं। और ऐसे में छठ पूजा के दौरान इन बातों का खास ख्याल रखना चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि पूजा के दौरान कोई भी गलती आपसे ना हो पाए। तो ये थी आज की जानकारी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और आने वाली वीडियोस में आप हमारे चैनल पर छठ पूजा की कथा भी ज़रूर सुनिएगा।